दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा आप अपने डीजे सॉन्ग के लिए poster thumbnail kaise bana सकते हैं ताकि आपका वीडियो सबसे अच्छा दिखे और आपके वीडियो पर व्यूज़ आए। जी हाँ दोस्तों, बहुत से यूट्यूबर जो dj remix का चैनल है वो सही से thumbnail नहीं बना पाते हैं। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में ए टू जेड आपको बताऊंगा कितना अच्छा thumbnail आप बना सकते हैं। जितना अच्छा thumbnail बनाएंगे उतना ज़्यादा आपके लिए फ़ायदा होने वाला है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। thumbnail बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आप अपना pixellab ओपन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको दोस्तों ओपन करना है pixellab, फिर उसके बाद इस थ्री डॉट पर चले जाना है। यहाँ पर चलकर हम साइज़ को सिलेक्ट करते हैं, इमेज साइज़। ओके, वीडियो में पूरा एंड तक बने रहिए तभी आपको समझ में आएगा और आप भी मास्टर बन सकते हैं dj thumbnail बनाने में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम YouTube channel banner यहाँ पर दिख रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। दोस्तों ये youtube thumbnail वाला साइज़ है, चलिए मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। न्यू टेक्स्ट अगर आपका भी है तो आप इसे डिलीट कर दीजिएगा, बाद में आप बना लीजिए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आपको एक हीरोइन मतलब किसी भी गर्ल का फ़ोटो लेना है। आप देखते होंगे डीजे सॉन्ग पर दोस्तों ज़्यादातर लड़कियों का फ़ोटो ही होता है। तो चलिए प्लस वाले आइकन पर क्लिक करते हैं और हम यहाँ से एक फ़ोटो ले लेते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों हम चले जाते हैं अपने फाइल में जहाँ पर फ़ोटो मैं रखा हूँ। यहाँ पर ये फ़ोटो मेरा मिल गया। चलिए मैं इसे ओपन करता हूँ और मैं इसे पूरा जो है साइज़ इसका फिट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ से रिलेटिव साइज़, उसके बाद ये दोस्तों साइज़ मेरा मैच हो गया। अब उसके बाद मैं इसे रोटेट कर देता हूँ, ये रोटेट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसे मैं मूव कर दिया हूँ। अब इसे आपको लॉक कर देना है। अगर लॉक नहीं करेंगे तो दोस्तों ये ऐसे हिल जाएगा, ठीक है। तो इसे लॉक कर देना है। दोस्तों अगर आपको ये फ़ोटो चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, मैं इसका लिंक दे दूंगा। ओके, अब चलिए आपको क्या करना है। मान लीजिए आपका कोई भी सॉन्ग हो, ठीक है। पहले तो आप यहाँ पर लिखेंगे बेस्ट डीजे सॉन्ग। ओके, तो चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ बेस्ट डीजे सॉन्ग। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों फॉन्ट का मतलब जो स्टाइलिश होता है उसे भी आपको बनाना ही पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ से कुछ लिख लेता हूँ। तो न्यू टेक्स्ट, ओके। अब यहाँ पर मैं लिखूँगा B E S T best Hindi, best Hindi DJ song, D J S O N G, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको यहाँ से अब मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। इसका फॉन्ट आपको चेंज कर देना है। तो यहाँ पर मिल गया फॉन्ट और मैं फॉन्ट रखता हूँ दोस्तों, आ, मैं इसे रख लेता हूँ, ठीक है, ब्लॉगर सैंड ब्लड। ओके, तो चलिए इसका साइज़ थोड़ा हम बढ़ा देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसका साइज़ बढ़ा दिया है। अब आपको क्या करना है, इसका दोस्तों आपको बैकग्राउंड लेना है, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे बैकग्राउंड। अब यहाँ पर देखिए ब्लैक हो गया, आप कोई भी कलर ले सकते हैं। तो चलिए मैं इसे थोड़ा और ब्लैक कर देता हूँ। तो ये मेरा पूरा हो गया। फिर उसके बाद दोस्तों इसे हम इतना रखेंगे। फिर लास्ट में आपको थोड़ा इसका ब्लैकनेस यहाँ से ये जो दिख रहा है थोड़ा सा बढ़ाना है। तो आपको बढ़ाने के लिए चले जाना है इस पर। फिर उसके बाद दोस्तों लेफ्ट पैडिंग यहाँ पर, हाँ राइट पैडिंग, तो ये राइट वाला बढ़ रहा है, देखिए बढ़ गया। अब ये मैं लेफ़्ट वाला बढ़ाऊंगा, तो आप देख सकते हैं। अब इसके बाद थोड़ा सा इसे बढ़ाते हैं, फिर इसे आप अपने हिसाब से बढ़ा लीजिएगा। तो ये मेरा हो गया। अब चलिए मैं इसे ओके कर देता हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा इसका नीचे का भी मैं बढ़ा देता हूँ। और सॉरी कलर पे आ गए थे हम। चलिए मैं इसके थोड़ा नीचे का भी बढ़ा देता हूँ।
ये इतना हो गया, चलिए ये हो गया। फिर उसके बाद मैं इसको थोड़ा कम कर देता हूँ। फिर उसके बाद दोस्तों ये ऊपर का हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये हो गया है, ठीक है। अब इतना हो गया। अब आपको क्या करना है, इसे लॉक कर देना है, ठीक है। अब मान लीजिए आपका सॉन्ग का टाइटल लिखना है, जैसे कि मेरे पिया गए रंगून, ठीक है। ये एक सॉन्ग है दोस्तों, अगर आप इस सॉन्ग को अपलोड करते हैं तो दोस्तों आपके लिए बहुत फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसका व्यूज़ दोस्तों मिलियन में, आप यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा मेरे पिया गए Rangoon old is gold song, ठीक है। तो चलिए मैं उसका टाइटल लिखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर चले गए नेक्स्ट, फिर उसके बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे मेरे पिया गए रंगून, एम ई आर ई मेरे पिया गए, जी ए वाई ई गए, आर ए रंग गुन जी यू एन Rangoon, Rangoon G double O N, okay Rangoon. अगर स्पेलिंग गलत होगा तो दोस्तों माफ़ कीजिएगा, मैं उतना नहीं पढ़ा लिखा हूँ। यहाँ से ये कैंसिल हो गया, हाँ हो गया। अब उसके बाद दोस्तों मैं इसका फिर से वही हाल करूँगा जो पहले अक्षर का किया था। तो इसके बाद मैं इसका फॉन्ट ये लूँगा, यहाँ पर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर चलिए मैं इसे थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ओके ये बड़ा हो गया दोस्तों। अब उसके बाद इसका कलर हमको क्या करना है, इसका कलर जो है मैं ब्लू करता हूँ, ठीक है। तो ब्लू करने के लिए इस पर चले जाना है, फिर उसके बाद यहाँ से, फिर उसके बाद पूरा डार्क ब्लू, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे दोस्तों आ, पीला ही कर देता हूँ क्योंकि उतना मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। मैं इसे पीला कर देता हूँ, ये रहा मेरा पीला हो गया है, ओके। अब ये जो लेटर है मैं इसको ब्लैक करूँगा, तब ये जाके अच्छे से मैच होगा, ठीक है। ये मैच हो गया। अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है, ओके। अब आपको क्या करना है, इसका भी थोड़ा साइज आपको बढ़ाना है, यहाँ पर बैकग्राउंड, ठीक है, यहाँ पर चले गए। फिर उसके बाद ये बैकग्राउंड बढ़ाना है, फिर उसके बाद आपको इतना ये हो गया थोड़ा सा और बस। फिर उसके बाद आपको इसे थोड़ा सर्कल में कर देना है, ये हो गया सर्कल में, ठीक है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इसे लॉक कर देना। अब यहाँ पर लिखेंगे old is gold DJ song, ठीक है। अब यहाँ पर लिखेंगे ओल्ड ओल्ड इज़ गोल्ड, फिर उसके बाद डीजे सॉन्ग। चलिए मैं लिख लेता हूँ, इसको कॉपी करूँगा इस वाले को, फिर उसके बाद दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, फिर इसके बाद इसे रीनेम कर देंगे old is gold, O L D, old is gold, G O L D, okay. ये हो गया ओल्ड इज़ गोल्ड. अब क्या करना है आपको, इसका जो बैकग्राउंड है ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, इसको आपको कम करना है, ठीक है। ये देखिए बस ये हो गया। फिर उसके बाद सत्रह जो दिख रहा है इसे भी थोड़ा कम करना, और ऊपर का बाईस हो गया ना, इसे भी थोड़ा कम करना, ये हो गया, ठीक है। अब ओके कर देना। अब आपको यहाँ पर ऐसे करके थोड़ा सा इसे बढ़ा देना है। चलिए ये बढ़ गया, ठीक है, ये बढ़ गया। अब आपको यहाँ पर बस लिख, लिख रख देना, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर लिखना है best DJ remix, best DJ remix, okay. तो चलिए मैं इसे कॉपी करता हूँ। अब यहाँ पर लिखते हैं हम बेस्ट डीजे रिमिक्स, पॉपुलर डीजे रिमिक्स है, okay, P A P Papu P A P U L A R popular DJ R E M I X popular DJ remix song. चलिए ये हो गया, ओ सॉरी यार हट गया। Best popular DJ remix, B E S T best P A P U popular DJ remix. चलिए अब थोड़ा इसे बढ़ा देंगे, अब इसे थोड़ा कम कर देंगे इसका साइज़। अब आपको यहाँ पर ऐसे इसे अपने हिसाब से आप रख सकते हैं। और ये जो है इसका सेंटर सही नहीं है तो मैं इसको सेंटर में ला देता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको आ, और कुछ तो नहीं करना है दोस्तों, बस आपका ये रेडी हो चुका है। बस आपको क्या करना है, आप जितना अच्छा बनाएंगे उतना अच्छा बनेगा। आपको फ़ोटो पहले तो ले लेना है एक, फिर उसके बाद आप अच्छे से टाइटल यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। गाने में क्या क्या है आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे कि बेस्ट हिंदी सॉन्ग हो गया, फिर उसके बाद जो गाना है उस गाने का नाम लिखना है, मेरे पिया गए रंगून, ओल्ड इज़ गोल्ड, अगर पुराना है तो पुराना आपको लिखना है। फिर उसके बाद अगर वो सॉन्ग बहुत ज़्यादा चला है मतलब पॉपुलर है तो आपको लिख देना बेस्ट पॉपुलर डीजे रिमिक्स, मतलब वो सॉन्ग जो है सादा नहीं और नॉर्मल नहीं है, वो डीजे रीमिक्स में है, ठीक है। आजकल दोस्तों पुराना गाना डीजे रिमिक्स में बहुत ज़्यादा चलता है, आपको भी पता होगा। तो दोस्तों आप इस तरीके से एक नॉर्मल thumbnail बना सकते हैं आप अपने डीजे रिमिक्स सॉन्ग के लिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए और चैनल को या सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।